चलो करते हैं अच्छी क्लास शुरू आज कर रहे हैं मीन डेवेशन अबाउट मीडिया अबाउट मीन का सेकंड पॉइंट तो आप कर दो को मैने मीन निकालना सिखा रहा था कौंसे मेथड से डारेक्ट मेथड आज एक और मेथड सीख रहे हैं लिख लो नोट्स में आज एक प्लस सिग्मा एफड अपान सिग्मा इस नाओ वह इस नहीं अवह इस नहीं है अ क्यों होता है मिर बच्चा आज्यों मीन यह उता है अज्यों मीन दी क्यों होता है एक्स माइनस ए क्यों होता है एक्स माइनस ए इसी तरह एक आता है step deviation step deviation क्यों होता है a प्लस सिग्मा एफ यू अपान सिग्मा एफ इंटू में h a कितने मिर बच्चा as you mean h क्या है मेर बच्चा h hide मैं को सुनना यही था h hide बोलते है यह सब के सब गलत अभी तो इंको पढ़ा दिए उसके बाद ही है क्या बोलते है उस गैप को बिटा विट्थ मैं को बोला ऑनलाइन में किसा जो गैप होता है okay h for width width कैसे निकलती है width मतलो gap कितने कितने का है मालो 10 से 15 15 से 20 पीश से 30 कितने का हुआ पांच पांच का तो क्या होता है फाम्मुला अपर माइनस लोवर लिमिट अच्छा से width या class width भी बोलते है इसना इंटर्वल को class interval या interval भी बोलते हैं clear next is u, u क्या होता है बिटा यह होता है d by h क्या होता है d by h यह मैं बोलू x minus a by h कितना point clear? ठेक है बिटा formula d यह निकाला था ना x minus a x minus a by h example 6 पढ़ते हैं क्या कहता example 6 पढ़िए find the mean deviation about the mean बिटा mean deviation निकालना है about mean से तो सबसे पहले आप यह को mean निकालके बताओ और mean निकालना है आप लोग उन यह हैं बिटा step deviation से attempt करो right now चालो अब मेरी turn चेक करो आपने steps सबसे बहुत ले class intervals class intervals के 10 से 20 20 से 30 30 से 40 40 से 50 50 से 60 60 से 70 से 70 से 80 अगला frequency f क्या है अब इसके बाद हम निकालते है एक्स एक्स क्या होता है class mark या दे एक्स लिखवा दू यह या लिखा हुआ है लिख लो एक बाद जिसने नहीं लिखा हो वो लिख लो सब के सब एक्स होते class mark यह होते है upper limit plus lower limit divided by 2 एक्स निकालो कैसे 10 प्लस 20 30 जान सुन लो मेंको निकालना थे बीच वाला नंबर है easily अब बोल लोगे 15 25 ऐसे है ना complicated होने पर क्या करोगे पहले वाले का formula से निकालो that is formula क्या होता है upper limit plus lower limit divided by 2 add करो 10 plus 20 30 30 by 2 15 right अब gap same है add कर दो gap कितने का gap है 10 10 का तो add करो कितना हुआ 25 35 45 55 65 and 75 यहां तक लिए अच्छा जी अब f x से निकालना किस से निकालना step deviation तो formula होता है a plus sigma f u upon sigma f into में h इस x में से मैं a को लेट करों याद है a क्या होता है a इन में से 1 2 3 4 5 6 7 7 तो बीच वाला नंबर कौन सा हो जाएगा 45 अगर 8 होते तो 85 भी होता फिर क्या लेट करता या तो यह यह कोई भी जो मेरी चॉइस हो 45 लेट कर लिए that is a यहां तक लिए अब हम निकालते u सीधा u निकालना है बिटा कैसे x माइनस a y h don't waste your time a के सामने 0 counting आती है counting उसे नहीं हो लावड बोला वाज नहीं बिटा 123 उपर क्या होगी minus 1 minus 2 minus 3 याद आगी अब इसके बाद करते हम f u करो बिटा f u minus 6 minus 6 minus 8 0 8 6 6 6 इंका टोल करो जल्दी से कितना आ रहे नेगेटिव का टोल कितना रहे जल्दी स्ट्रिक माने से और माइनस 20 राइट इसका टोल प्लस 20 लग बाए चांस कट गए क्या जरूरी ऐसा हर बारी होगा नाई ओके ना एफ का टोल कितना है बिटा 2, 3, 5, 8, 13, 13, 14, 27, 27, 27, 40, 40 आ रहे बिटा यहां तक लियर तो निकालो मीन ए, ए कितना है 45 सिगमा एफ यू, कितना है 0 सिगमा एफ 40, इंटु एच गाप कितने कितने का है 10 आंसे कितना है 45, क्योंकि 0 से मल्टिप्ले होके 0 बोलो क्या राउट है सही है अब मीन तो निकाल लिया अब इसके बाद क्या निकालते हैं में कितने को फार्मला याद है मीन डेवेशन अबाउट मीन का देखो, md x बार उतकर्ष फार्मला सुना यह मीन डेवेशन अबाउट मीन का सिक्मा एफ अपाउन सिक्मा एफ x माइस एक्स बार क्या होगा सर x माइस एक्स बार हर किसी में से हर x में से मीन, मीन कितना है 45, माइनस करो 15-45 कितना हैगा? 15-45 at least 30 अवर अलाम कितना हैगा बटा? 30, positive 30 25-45 20, 35 10, 45-45 55, 10 20, 30 अब f की मल्टिप्लाई इससे कितना है? 2 in to 30 60 3 in to 20 60 8 in to 10 80 0 80 60 60 Right? Total लागा 400 Now, अब md x बार कितना हो जाएगा? 400 by sigma f is 40 that is 10th यह था अंसर पुश्किल था बिटा नहीं नहीं नोटेड़ाँ प्लीज